सबी का हार्दिक स्वागत है अपने यूटूब चैनल के उपर अभी जो मंत चल रहा है वो चेत्रमास चल रहा है और चेत्रमास में गाई यदी नीम्त के पत्ते का सेवन करती है तो गाई को पूरे साल बर एक एनरजी मिलती है जो गाई को बीमारी से लड़ने के लिए बहु इसलिए चेत्रमाईने में गाये ने नीम का सेवन करना बहुत ही आउश्यक है और चेत्रमाईने में जो नीम के नीम के करना चाहिए जिस से गाये को एक एनरजी मिले जो पुराना ग्रंध है और प्राचिन जो समपदा है उसमें नीम का महत्वत चेत्रमाइने में बताया है कि जो पशू तता मनुष्य भी नीम का चेत्रमास में सही मात्रा में सेवन करेगा उसको उसका लाब पूरे साल भर मिलेगा वो कभी बीमार नहीं होगा और गुड़ी पाडवे के दिन भी नीम का सेवन को दिक करेगा तो उसको भी पूरे साल भर तक कोई बीमारी उच्छू भी नहीं सकती ऐसा शास्रे में बताया गया है गाय पशू अपने इससाब से नीम का सेवन करेगी तो वो कभी बीमार नहीं होगी यह कोई भी एंटीपेटिक दवा की जरुवत पूरे साल भर नहीं पड़ेगी थैंक यू पर वाचिंग दिस वीडियो थैंक यू सो मच